नमस्कार गाइस, मैं Ruturaj आईआईटी दिल्ली से कंप्यूटर साइंस इंजीनियर एंड आप सबका Ai Master में फिर से स्वागत है। सो, आज हम लोग image prompt engineering के बारे में जानेंगे। ओके, सो ये पहला लेसन है और लाइक मार्केट में बहुत से टूल्स है, जैसे कि midjourney है, ब्लू विलो है और आपका जैसे कि और भी टूल्स हैं जैसे कि आपका लेक्सिका आर्ट है, जैसे कि हमने बताया था। सो, हम लेकिन यूज़ करने वाले हैं द बेस्ट, वो है अडोबी का Firefly. ओके, ये बहुत ही अच्छा इमेज रिजल्ट्स देता है एंड फ्री भी है। सो आप लोगों के लिए बहुत ही ईजी होगा। तो आपको बस जाना है firefly dot adobe dot com पे। ओके, तो यहाँ पे आपको जाना है firefly dot adobe dot com पे और यहाँ पे आपको आना है Text to image में। सो बेसिकली हम टेक्स्ट देंगे और वहाँ से इमेज जनरेट होगा। ओके, सो आपका ये स्क्रीन फिर ओपन हो जाएगा। सो ये बहुत लोगों ने लाइक इमेजेस बनाए हैं, वो सब दिखा रहा है, बट हमारा काम यहाँ पे नीचे है जो कि हम इमेज बनाने वाले हैं। Describe the image you want to generate. Okay, English only. So हम आज यहाँ पे आ, सीखने वाले हैं कि prompt engineering का पहला लेसन है। सो, हम आज एक आर्ट फॉर्म को लेंगे, वो है retro video game style designs. Okay, तो हम आज सीखने वाले हैं retro video game style designs क्या होते हैं और उससे कैसे वीडियो गेम स्टाइल स्टिकर्स जो होते हैं, जो कि एन एफ टीज़ में बहुत ज़्यादा सेल होते हैं, वो कैसे बनते हैं एंड उससे आप कैसे भी करके लाइक उसको अगर एन एफ टी करके कहीं बेच देते हो तो यू मतलब आप तो बहुत ज़्यादा पैसे कमा सकते हो उससे। But anyways that is the latter part. तो अभी हम सीखेंगे पहले कैसे बनाते हैं। Okay, so let's dive in. So आपको अभी यहाँ पे लगे लिखना है आपका क्वेरी। ओके, सो आज हम लोग वीडियो गेम जैसे कि जो कि पॉपुलर वीडियो गेम है वो है माइनक्राफ्ट। ओके, तो बच्चों को माइनक्राफ्ट बहुत ज़्यादा पसंद है एंड वो आई थिंक सबसे ज़्यादा पॉपुलर ट्रेंडिंग वीडियो गेम है, तो उसी के ही आज हम स्टिकर्स बनाने वाले हैं। ओके, तो हम लिखेंगे यहाँ पे नीचे, देखिए माइनक्राफ्ट। ओके, बस माइनक्राफ्ट लिखते हैं, हमें ज़्यादा आइडिया नहीं है क्या है माइनक्राफ्ट एंड ऑल। एनीवेज आप सिर्फ पॉपुलर गेम सर्च कर देना, आपको मिल जाएगा माइनक्राफ्ट। माइनक्राफ्ट का आज हम स्टिकर्स बनाएंगे। ओके, सो माइनक्राफ्ट तो पहले थोड़ा सा एट बिट का हम स्टिकर बनाएंगे जो कि retro video game style का पहला फॉर्मेट होता है। आप लिखोगे या माइनक्राफ्ट के बाद एक कॉमा दे देना, फिर स्पेस देके eight bit retro pixel graphics. Okay, आपको बस इतना ही लिखना है, माइनक्राफ्ट, उसके बाद comma space eight bit retro pixel graphics. Okay, so अब देखते हैं ये कैसा आर्ट फॉर्म जनरेट करता है। ओके, सो ये सब हम बाद में जब एडवांस क्लासेस करेंगे तो ये सब भी हम डिस्कस करेंगे, तो अभी उसको कुछ टच मत करना, तो अभी हम बेसिक्स सीख रहे हैं। ओके, सो अब देख सकते हो आप ये एट में है, तो इसको आप नन कर देना तो बेटर होगा, सो थोड़ा मैं इजी होगा। सो कंटेंट टाइप नन रखना अभी। ओके, देखते हैं इसका आउटपुट क्या आता है। वेट ए सेकेंड। ओके, अब देखिए, सो हमने क्या डाला था, Minecraft 8 bit retro pixel graphics. Okay, so ये 8 बिट के इमेजेस है, आप देख रहे हो। सो इन सब इमेजेस को ये लोग क्या करते हैं ना, एनएफटी बना के ओपन सी में, वो एक कहीं और एक कोई क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे। सो यही इमेजेस को एनएफटी करके ये लोग बेचते हैं एंड ये मिलियंस में जाते हैं कोई कोई इमेजेस, आप समझ सकते हो। सो ऐसे ही इसको क्रिएट किया जाता है। सो आपको सिंपल लिखना है यहाँ पे वीडियो गेम का नाम, जैसे कि कोई भी डंजन्स ऑफ द मास्टर्स हो गया या फिर कोई भी वीडियो गेम आप पकड़ लो, यहाँ पे लिखना है एंड उसके बाद 8 बिट रेट्रो पिक्सल ग्राफिक्स लिख देना है। तो ये 8 बिट के इमेजेस आपके लिए बन के तैयार हो जाएंगे। ओके, तो ये पहला फॉर्मेट है on the retro video game style design art. Okay, retro video game style design art. तो अभी हम नेक्स्ट फॉर्मेट देखते हैं retro video game style design में, वो है 16 बिट। 8 बिट तो खत्म हो गया, तो ऐसा नहीं कि आपको सीधा जाके यहाँ पे 8 को 16 कर देना है, नहीं, वैसा काम नहीं करेगा वो। उसको आपको लिखना है थोड़ा चेंज करके 16 bit 1990s style, okay, point and click adventure game. Okay, आपको ये लिखना है कि Minecraft comma 16 bit 1990 style point and click adventure game. अब जनरेट करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो 8 बिट तो आपने देख लिया, अभी 16 बिट देखते हैं। ओके, सो अभी ये जनरेट कर रहा है आपके लिए, जल्दी जनरेट कर देगा, नो इशू। अब देखिए, तो ये बेसिकली आपके अभी 16 बिट के 1990 style point and click adventure game images हैं। ओके, आप देख सकते हो अभी थोड़ा बेहतर है, वो लाइक 8 बिट्स के थे, अब ये 16 बिट्स के इमेजेस हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे इमेजेस आ रहे हैं, राइट। अब थोड़ा जूम कर देता हूँ आपके लिए, ये देखिए ये 16 बिट के इमेजेस हैं। ओके, नाइस। ओके, सो अभी ये सेकंड फॉर्मेट था retro video game style designs में कि 16 bit 1990 style point and click adventure game. Okay, तो ये आप कहीं पे नोट कर दो, ओके, सो दैट ये आपको बाद में जब आप कंबाइन करोगे, बहुत सारा डिज़ाइन आप कंबाइन करोगे, उस पर आपको काम आएगा। ओके, अभी हम नेक्स्ट करते हैं, ये 16 बिट हो गया, अभी आपको चलना है 32 बिट पे, तो हम लिखेंगे 32 बिट आइसोमेट्रिक। ओके, सो आपको बस इतना लिखना है, Minecraft comma space 32 bit isometric. Okay, so इससे क्या होगा, अभी 32 बिट का एक video game image sticker generate होकर आपके लिए आ जाएगा। सो ये भी थर्ड फॉर्मेट है retro video game style design में। अब देखिए ये 32 बिट के इमेजेस हैं, आप, आप देख सकते हो ये पूरा थ्री डी इमेजेस टाइप लगते हैं। सो आप डिफरेंशिएट कर पाओगे कि 8 बिट कैसा था, 16 बिट कैसा था, अब देखिए 32 बिट कैसा है। ओके, Okay, these are the images. So अब आपको जैसा चाहिए वैसा ही आपको यहाँ पे बनाना है। तो ये बेसिकली थे आपके थ्री फॉर्मेट्स जो कि है retro video game style designs के अंतर्गत आता है। ओके, तो ये तीनों फॉर्मेट्स को आप नोट कर देना। पहला था 8 बिट रेट्रो पिक्सल ग्राफिक्स, दूसरा था 16 bit 1990 style point and click adventure game, तीसरा वाला था 32 बिट आइसोमेट्रिक। ओके, तीनों को आपको नोट करके रखना है, ये आपके काम आएंगे बाद में हम जब कंबाइन करेंगे बहुत सारे इमेजेस को। Okay, so I hope, uh, you like this video, so subscribe कर लेना एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thank you, bye bye.